Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. Guys, current affairs का लेक्चर नंबर 9 हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं। ओके, एंड इस लेक्चर के अंदर as I told you in one of the previous lectures कि हम Economic Survey के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी जब हमने देखे थे 2020 का जो हमने पेपर देखा था उसमें हमने देखा था कि Economic Survey में से क्वेश्चन आया हुआ था, एक बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन आया हुआ था और उसी टाइप के सिंपल क्वेश्चंस जो हैं वो जनरली पेपर के अंदर पूछे जाते हैं। सो, यहाँ पर हमारा जो एजेंडा रहेगा वो अराउंड 36 क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा, ठीक है, अराउंड 36 क्वेश्चंस कराऊंगा और ये 36 क्वेश्चंस मेनली फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं। ऑलराइट, जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं आपके AOEO या apfc जो यूपीएससी के एग्जाम्स हैं इनके अंदर। सो ये 36 क्वेश्चंस आपने अच्छे से कर लेने हैं, ठीक है। ये 36 क्वेश्चंस के अंदर जो फैक्ट है बेसिकली वो आपने अच्छे से कर लेना है एंड हाई प्रोबेबिलिटी है कि इन 36 में से ही क्वेश्चन आएगा आपके पेपर के अंदर आएगा तो ठीक है। तो ये अगर आपने कर लिया तो फिर आपको Economic Survey के 400-500 पेज पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये 36 क्वेश्चंस के ऊपर आप या जो ये वीडियो है इसके ऊपर आप रिलाई कर सकते हो। वीडियो का पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपको एक स्मॉल सा अमाउंट पे करना होता है 99 रुपीज का और आपको पीडीएफ मिल जाता है। जो भी लेक्चर्स यूट्यूब पे apfc और AOEO के हैं वो सबका पीडीएफ आपको उधर मिलेगा। ऑलराइट, उसके अलावा आप एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स ले सकते हो। अगर आपने एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स लिया है जो बहुत ही लो प्राइस के अंदर आपको मिल जाएगा एंड करंटली तो 50% ऑफ भी चल रहा है अगर आप UPSC EPFO code use करते हो, ठीक है, तो बहुत कम प्राइसेस में आपको मिल जाता है। इसके अंदर पीडीएफ इंक्लूडेड होते हैं, ओके, और इंडिविजुअली भी आप इन कोर्सेज को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए फटाफट से पहले क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। So guys, this is our first question. As per the Economic Survey 23-24, India will witness a growth rate between, ठीक है, तो बेसिकली जीडीपी ग्रोथ रेट के ऊपर ये क्वेश्चन है। पिछली बार भी जहां तक मुझे याद है 2020 के अंदर यही क्वेश्चन पूछा गया था, ग्रोथ रेट के ऊपर ही क्वेश्चन आया था कि भैया Economic Survey क्या बोल रहा है कि कितना ग्रोथ रेट होगा। तो Economic Survey 2023-24 के लिए जो ग्रोथ रेट प्रेडिक्ट कर रहा है वो बोल रहा है ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा 6 से 6.8%, ठीक है, 6 से 6.8% का इन्होंने यहाँ पर टारगेट दिया है। तो Economic Survey कहता है कि ग्लोबल सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करेगा कि ग्लोबल क्या सिचुएशन रहती है इस फाइनेंशियल ईयर में, एंड उसके अकॉर्डिंग 6 से 6.8% के बीच में इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि जी Economic Survey के हिसाब से 2022-23 में इंडिया का क्या जीडीपी ग्रोथ रेट था, 6%, 7%, 7.5% या 8%। इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी 7%। तो 7% जो है 22-23 का था, तो 22-23 का हो गया 7%। देखो ऐसे अगर नोट्स बनाने हैं तो ऐसे बनाया करते हैं, 22-23 7%, 2023-24 Seven point, uh, six to six point eight percent. ठीक है, जितना हो सके खुद से भी लिखा करो थोड़ा बहुत ताकि याद करने में हेल्प हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as highlighted in the Economic Survey the dash number of PM Shri schools will be built in between financial year 23 and financial year 27। ठीक है जी, पीएम श्री स्कूल्स कितने स्कूल सरकार टारगेट कर रही है एफ वाई ट्वेंटी थ्री से एफ वाई ट्वेंटी सेवन के बीच में? अभी मेरा एजेंडा यहाँ पर पीएम श्री स्कूल्स को डिस्कस करना नहीं है। पीएम, पीएम श्री स्कूल्स हम Social Security स्कीम्स वाले वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अभी एजेंडा सिर्फ और सिर्फ ये फैक्ट देखना है। तो कितने नंबर ऑफ स्कूल्स बनाए जाएँगे? आंसर होगा ऑप्शन बी 14,500। तो सरकार बोल रही है कि फाइनेंशियल ईयर 23 से लेकर के फाइनेंशियल ईयर 27 के बीच में हम 14,500 जो पीएम श्री स्कूल्स हैं इनको स्टैब्लिश करेंगे। Next question, as per the Economic Survey the gross non performing asset ratio is at a 7 year low of option A 3%, B 7%, C 5%, D 9%. Okay, as per the Economic Survey the gross non performing asset is at a 7 year low of, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ऑप्शन सी 5%। ठीक है, 5%। ऑलराइट, तो gross non performing asset banks के कम हुए हैं और, अ, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट की फॉर्म में इसको Economic Survey ने हाईलाइट किया है। 7 सालों में सबसे नीचे अब जाकर के आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था जी, what was the percentage of fiscal deficit for 2023 highlighted in the Economic Survey? 2022-23 में फिस्कल डेफिसिट कितना हाईलाइट किया Economic Survey ने? Option A 2.4%, B 4.4%, C 6.4% and D is 8.4%। इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों that is option C, answer C होगा। 6.4% जो है फिस्कल डेफिसिट हाईलाइट किया है Economic Survey ने। ये सारे के सारे पॉइंटर्स मेजर पॉइंटर्स हैं। अब देखो, अगर मैं, मैंने आपको पहले भी बार-बार एक बात बोली है कि हमें एक मिडल पाथ लेकर के चलना है, ना तो हमें बिल्कुल सिविल सर्विसेज वाला सिलेबस करके जाना है, ना ही हमें बिल्कुल बैंक वाला सिलेबस करके जाना है। ठीक है, बैंक वाला सिलेबस होता तो 100 क्वेश्चन बन जाते Economic Survey के, क्योंकि फैक्ट्स बहुत सारे होते हैं। सिविल सर्विसेज वाला होता तो इनमें से बहुत सारे फैक्ट्स कम हो जाते और थोड़े से एनालिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू के क्वेश्चन मैं इसके अंदर डाल देता। ठीक है, लेकिन क्योंकि हमें एक मिडल पाथ लेकर के चलना है अपने apfc AOEO के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उस सिचुएशन के हिसाब से हम यहाँ पर चल रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है जी, as per the Economic Survey of India, as per the Economic Survey India has a foreign exchange reserve of option A 478 billion USD, 577 billion USD, 607 billion USD, 563 billion USD। कितना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है अपने पास? इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी 563 बिलियन यूएसडी का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वो है अपने पास, जब Economic Survey में बेसिकली जो हाईलाइट हुआ है। Okay, next question, नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, डब्ल्यूटीओ ने कितनी ग्रोथ प्रोजेक्ट की है ग्लोबल ट्रेड में, यानी कि ग्लोबली ट्रेड किस परसेंटेज से ग्रो करेगा 2023 में as per WTO, economic survey के अंदर जिक्र था इसका। Option A 1%, B 2%, C 3% and D 4%। तो कितने परसेंट से ग्रो करेगा ग्लोबल ट्रेड 2023 में? और इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों that will be option A 1%। कितना हो जाएगा? A 1%। Next, as per the economic survey India is the dash largest service exporter in the world. अच्छा, जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं ना 1 टू 36, चाहे आप नंबरिंग कर लो एक बार वीडियो पॉज करके और उसके बाद क्वेश्चन को देख करके खुद से आंसर करने की कोशिश करो पहले कि क्या करंट अफेयर में कहीं पर पड़ा है, ठीक है, क्योंकि जब Economic Survey आता है उसके बाद ये न्यूज़पेपर के अंदर टाइम टू टाइम न्यूज के अंदर हाईलाइट होता रहता है, ठीक है जी। तो खुद से आंसर करने की कोशिश करो और देखो कि आता है नहीं आता है, अगर अटेम्प्ट किया है तो सही किया है या गलत किया है, ठीक है। Largest service exporter in the world, क्या रैंक है अपना सर्विस एक्सपोर्ट में, कितने बेसिकली जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं सर्विसेज, थर्ड, फिफ्थ, सेवेंथ, नाइन्थ। तो यहां पर अपना आंसर होगा option C seventh. India seventh largest service exporter है वर्ल्ड में। Ninth question, as per World Bank which among the following country was the largest recipient of remittances in the world in 2022? 2022 में सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस जो बेसिकली, अ, बाहर से जो लोग, जैसे इंडिया से बाहर लोग चले जाते हैं, ठीक है, फॉर वर्किंग, जो इंडियंस हैं, they are sending money back to their families in India, that is basically सीधी सादी भाषा में रेमिटेंस। तो सबसे ज्यादा रेमिटेंस किस देश ने रिसीव की फ्रॉम द वेरियस सिटीजन्स और from the various people settled outside India? So India इसका आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, इंडिया ने सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस रिसीव की हैं। Tenth question, credit growth of MSME sector, ठीक है, 2022 का जो साल था 2022-23 का, उसमें एमएसएमई सेक्टर में कितनी क्रेडिट ग्रोथ हुई, बेसिकली जो क्रेडिट एमएसएमई इंडस्ट्री के अंदर या कंपनीज के अंदर जा रहा है। Option A 25%, B 30.5, C 35, D 40%। So इसका क्या राइट आंसर है दोस्तों? The right answer is option B, 30.5% से एमएसएमई सेक्टर के अंदर क्रेडिट ग्रो हुआ है, जो Economic Survey के अंदर हाईलाइट किया गया है। नेक्स्ट है जी, Economic Survey कहता है कि सोशल सेक्टर एक्सपेंडिचर जो है ना 2022-23 के अंदर वो इंक्रीज हुआ है, ठीक है, सेंटर और स्टेट का मिलाकर के। बेसिकली सोशल सेक्टर के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट खर्चा कर रही हैं, तो इंक्रीज होकर के कितना अमाउंट बेसिकली दोनों ने मिलकर के खर्च किया है सोशल सेक्टर के अंदर? A 16.9 lakh crore, B 21.3 lakh crore, C 24.7 lakh crore and D is none of the above. तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, 21.3 लाख करोड़ रुपीस जो है वो टोटल सोशल सेक्टर एक्सपेंडिचर रहा है फाइनेंशियल ईयर 23 के अंदर। ठीक है, तो अगर आप देखते हो फाइनेंशियल ईयर 16 में it was only 9.1 lakh crore, तो पिछले कुछ सालों में बढ़ करके ये 21.3 लाख करोड़ हो गया। ओके, तो 21.3 लाख करोड़ आपको वैल्यू याद रखनी है। Next question, as per the economic survey the central and state expenditure on health was dash percentage of GDP. ठीक है जी, सेंटर एंड स्टेट दोनों का मिलाकर के कितना परसेंटेज ऑफ जीडीपी था खर्चा जो हेल्थ के अंदर हुआ? Option A 1.5%, B 2.1, C 2.5, D 3। So the right answer is B 2.1%। लेकिन ये याद रखना है कि ये सेंटर प्लस स्टेट दोनों का मिलाकर के है। ठीक है, सेंटर प्लस स्टेट दोनों का एक्सपेंडिचर मिलाकर के। Next question, economic survey highlights the findings of the 2022 report of UNDP on multi-dimensional poverty index, which says that dash crore people exit poverty in India between 2005-6 and 2019-20. ये क्वेश्चन मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, current affairs के अंदर भी मैंने डिस्कस किया है, जो प्रीवियस वीडियोस अगर आपने current affairs के देख लिए हैं सारे, उसके अंदर भी डिस्कस किया है मैंने। यहाँ पर इसको दोबारा इसीलिए लाया क्योंकि Economic Survey में भी इसको स्पेशली हाईलाइट किया गया है, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो कितने लोग पॉवर्टी से बाहर आए हैं as per this multi dimensional poverty index 2005-6 से 19-20 के बीच में? इट इज 41.5 करोड़। ठीक है, which is a big achievement. Question number 14, national green hydrogen mission targets to make India energy independent by the year. अब ये एक ऐसा फैक्ट uh, है जो आपने अलग-अलग current affairs के अंदर पहले भी किया होगा। This is not something new which is highlighted by the economic survey. पर कई बार क्या होता है ना कि कुछ चीजें Economic Survey के अंदर जो स्पेसिफिकली हाईलाइट हो गई वो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, इसीलिए उनको यहाँ पर दोबारा से हमने डाल दिया है। Okay, so national green hydrogen mission कहता है कि इंडिया को एनर्जी इंडिपेंडेंट बना देंगे किस ईयर तक? आंसर इज ऑप्शन सी, 2047 तक इंडिया को एनर्जी इंडिपेंडेंट बनाने का टारगेट है नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का। ठीक है, अब ये जो 2070 है ना, कंफ्यूज नहीं होना, 2070 वाला क्या बोलता है, नेट जीरो प्लेज की बात हुई है कि जीरो एमिशन होगा, यहां पर एनर्जी इंडिपेंडेंट की बात हो रही है, तो दोनों अलग-अलग चीजें हैं, कंफ्यूज नहीं होना। ये आपका जो नेट जीरो प्लेज है 2070 वाला, ये भी Economic Survey के अंदर हाईलाइट हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, Economic Survey बोलता है कि एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर ना प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हुई है, प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर इंक्रीज हुई है, ठीक है, 2020-21 में जो बेसिकली कैलकुलेट की गई थी, तो कितना परसेंट प्राइवेट इन्वेस्टमेंट एग्रीकल्चर सेक्टर में या कितना परसेंट इंक्रीज हुआ है? The correct answer guys over here is option C 9.3% जो, अ, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट है वो प्राइवेट सेक्टर से आती है। Next question, as per the Economic Survey, UPI based transactions grew in value dash percent and volume 115% between 2019 to 22, paving the way for its international adoption. तो Economic Survey क्या कह रहा है कि जी यूपीआई की जो ट्रांजैक्शंस हैं वो वैल्यू की टर्म्स में भी बढ़ी हैं, वॉल्यूम की टर्म्स में भी बढ़ी हैं। वॉल्यूम की टर्म्स में वो कह रहा है 115% इंक्रीज हुई है। आपसे पूछा है वैल्यू की टर्म्स में कितनी इंक्रीज हुई है, तो वैल्यू की टर्म्स में दोस्तों आंसर होगा ऑप्शन सी 121%। और Economic Survey क्या कहता है कि क्योंकि इतना बेटर वे में ये यूपीआई परफॉर्म कर रहा है तो इसको इंटरनेशनली भी हम अडॉप्ट कर सकते हैं, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के लिए भी। Okay, next question, the Economic Survey highlighted that the year on year GST collection increased by, GST collection में कितना इंक्रीज आया ईयर ऑन ईयर जो Economic Survey में हाईलाइट किया गया है। Option A 18.2, B 21.5, C 24.8 and D is none of the above. तो कितना जीएसटी का कलेक्शन में ईयर ऑन ईयर इंक्रीज आया है? इस केस में राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी 24.8% का इंक्रीज जो है, ईयर ऑन ईयर इंक्रीज जो है वो देखने को यहां पर हमें मिला है। Eighteenth question, India is the dash largest mobile phone manufacturer in the world. Mobile phone manufacture करने में, मोबाइल फोन बनाने में इंडिया का क्या रैंक है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? सो Economic Survey ने क्या बोला है कि सेकंड रैंक है इंडिया का मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग के अंदर। Next, India is the dash largest foreign reserve holder in the world. अभी हमने देखा था कि वैल्यू में कितना फॉरेन रिजर्व उसने हाईलाइट किया है। अब यहां पर मैंने पूछा रैंक कि भाई फॉरेन होल्ड रिजर्व करने वाली जो कंट्रीज हैं, जो लार्जेस्ट कंट्रीज हैं, उसमें इंडिया का क्या रैंक है? And the answer over here is sixth. हमारा सिक्स्थ लार्जेस्ट फॉरेन रिजर्व है पूरी दुनिया के अंदर। Next question, as highlighted by the Economic Survey, the overall tele-density in India is, tele-density in India, uh, that is 84.8%, जो बेसिकली मोबाइल फोन डेंसिटी की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, यानी कि 100 में से 84.8 लोगों के पास मोबाइल फोन है इंडिया के अंदर, that is your tele density. ठीक है, so telephone and radio digital empowerment के लिए जो यहाँ पर कुछ फैक्ट्स गिवन है वो देख लो। टोटल टेलीफोन सब्सक्राइबर्स, अ, सितंबर 2022 में 117.8 करोड़ थे। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन टोटल में से 44.3% रूरल इंडिया के थे, ये याद रख सकते हो थोड़ा सा कि जो टोटल टेलीफोन सब्सक्राइबर्स हैं उसमें से 44.3 इंडिया के अंदर हैं, ठीक है। एंड 98% जो टेलीफोन सब्सक्राइबर्स हैं वायरलेस कनेक्टिविटी है उनके पास। ओवरऑल डेंसिटी जो है टेली डेंसिटी 84.8% है एंड 200% इंक्रीज देखने को मिला है रूरल इंटरनेट सब्सक्रिप्शंस में 2015 से 2021 के बीच में। दो इन फैक्ट्स में से क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस काफी कम है, ये टेली डेंसिटी वाला एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको याद रखिएगा। Next, as per the economic survey, which among the following countries showed a positive return percentage in stock market? तो 2022-23 में स्टॉक मार्केट्स में पूरे दुनिया के अंदर काफी उथल-पुथल रही, ठीक है, नेगेटिव रिटर्न्स रहे। तो कौन सी ऐसी कंट्री है जिसमें पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला इन्वेस्टर्स के लिए? So that is guys option C, India, Hindustan के अंदर। तो अगर आप मेजर कंट्रीज देखते हो तो सबकी आपको दिखेगा नेगेटिव रेट ऑफ रिटर्न आपको दिखेगा फाइनेंशियल ईयर 23 के अंदर, बट इंडिया का पॉजिटिव था 3.9%। तो परसेंटेज भी अगर थोड़ा सा याद कर पाओ तो ठीक है, बाकी चांसेस कम है कि वो पूछेगा। Twenty second question, as highlighted in the economic survey, life insurance penetration कितना है 2021 में इंडिया में? लाइफ इंश्योरेंस पेनिट्रेशन का क्या मतलब हो गया कि टोटल पॉपुलेशन में कितने परसेंट लोगों ने हिंदुस्तान में लाइफ इंश्योरेंस के अंदर अपने आप को एनरोल किया है या किसी भी तरह का लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लिया है। So that is guys option B, 3.1%। तो यानी कि 100 में से 3.1 लोगों के पास किसी भी तरह का लाइफ इंश्योरेंस प्रोटेक्शन है देश के अंदर, काफी लो है, ठीक है। उसके अलावा कुछ और यहाँ पर फैक्ट्स देखो, कैपिटल एक्सपेंडिचर 2.9% से राइज हुआ इन 2022-23। पहले 1.7% के अराउंड रहता था जीडीपी का, लेकिन इस बार इस फाइनेंशियल ईयर में जो 2022-23 का पीरियड था इसमें जो कैपिटल एक्सपेंडिचर सरकार ने किया, कैपिटल एक्सपेंडिचर बेसिकली ऐसा खर्चा होता है जो कोई ना कोई एसेट क्रिएट किया है, बेसिकली एसेट्स की क्रिएशन हुई है, तो 2.9% था। सरकार का जो डेट है वो पहले 59.2% ऑफ जीडीपी होता था, अब वो कम होकर के 56.7% हो गया है, तो सरकार ने अपना कर्जा भी कम किया है। उसके बाद जी government debt to GDP ratio increase हुआ है, जो सरकारी डेट है टू जीडीपी रेशियो वो इंक्रीज हुआ है by modest 3% since 2005। And rural internet subscriptions में 300% इंक्रीज है, अर्बन एरियाज में 158% है। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं। अगेन क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं दोबारा। नेक्स्ट क्वेश्चन जी जनरल क्वेश्चन है Economic Survey के कंटेक्स्ट में कि इकोनॉमिक सर पहला स्टेटमेंट कहता है कि Economic Survey एक एनुअल डॉक्यूमेंट है जिसको इकोनॉमिक डिवीजन प्रिपेयर करता है डिपार्टमेंट ऑफ Economic Affairs, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर आता है, chief economic adviser. First Economic Survey 1950-51 में प्रेजेंट किया गया। थर्ड स्टेटमेंट कहता है कि it has been included in the budget session of parliament since 1954 and presented together with the union budget. तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Only one, only two, only three, only one and two. So right answer है यहाँ पर दोस्तों option D, only one and two. पहले दो स्टेटमेंट्स ठीक है। ठीक है, तो देखते हैं थोड़ा सा। एनुअल डॉक्यूमेंट है, इकोनॉमिक डिवीजन प्रिपेयर करता है डिपार्टमेंट ऑफ Economic Affairs का, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के अंडर आता है ये डिपार्टमेंट। ओके, एंड ये पहला Economic Survey 1950-51 में पेश किया गया था। 1964 के बाद से इसको बजट से सेपरेट किया गया था। उससे पहले तो, अ, ये बजट के साथ ही एक डॉक्यूमेंट के फॉर्म में इसको पेश किया जाता था, बट 1964 से it was separated from the budget. ठीक है, एंड 1964 के बाद ही ये प्रोसेस शुरू हुआ कि पहले Economic Survey आता है, एक दिन पहले Economic Survey आता है और फिर नेक्स्ट डे आपका बजट अनाउंस होता है। ओके, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन देखो, अब डिपार्टमेंट ऑफ Economic Affairs के जो बेसिकली चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के अंडर है वो इसको प्रिपेयर करता है। तो इस साल का जो Economic Survey आया है ये किस चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के अंडर बेसिकली प्रिपेयर किया गया है? ठीक है, ऑप्शन ए, इतनी लंबी सी लाइनें लिख करके उसने एक सीधी सी बात तुमसे ये पूछी है कि करंट चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है भारत सरकार का। ठीक है, इतनी लंबी कहानियां बुझा करके उसने बस ये छोटी सी बात पूछी है। Option A Krishnamurthy Subramanian, B Venkataraman Anant Nageswaran, C Kaushik Basu and D is Raghuram Rajan. So यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों that is option B Venkataraman Anant Nageswaran. Next question, food inflation based on the consumer food price index combined to dash in financial year 23 from 3.8% in climbed to, कितना बढ़ करके हो गया? 3.8% था 22 में, पर ये बढ़ करके कितना हो गया consumer price index, okay, food price index. So it was option D 7%। Financial year 22 में 3.8 था, जो बढ़ करके फाइनेंशियल ईयर 23 में रीच्ड अप टू 7%। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, Economic Survey में हाईलाइट किया गया कि साढ़े अट्ठाईस करोड़ अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को रजिस्टर किया गया है, तो किस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन की ये बात हो रही है अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स के? Option A Darpan portal, B e Shram portal, C Umang portal and D is Samadhan portal. किस पोर्टल के ऊपर बेसिकली ये रजिस्ट्रेशन की बात हो रही है? सो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा basically option B e Shram portal. Again e Shram portal की डिटेल्स हम Social Security इन इंडिया वाले वीडियोस के अंदर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, Economic Survey ने नीति आयोग रिपोर्ट का रेफरेंस लिया एक, जिसमें बोला गया कि जो ग्रीन हाइड्रोजन मार्केट है इंडिया के अंदर उसकी क्यूमुलेटिव वैल्यू कितनी होगी 2030 तक? नीति आयोग ने अपनी एक रिपोर्ट में एस्टिमेशन लगाया था, तो Economic Survey ने इसको हाईलाइट किया। तो कितनी वैल्यू प्रेडिक्ट करता है नीति आयोग कि ग्रीन हाइड्रोजन मार्केट की हो जाएगी इंडिया में 2030 तक? सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, आठ billion US dollars. Okay, आठ billion US dollars by 2030 and 340 billion dollars by 2050। Next question, okay, Economic Survey कहता है कि इंडिया में 44.3 लाख ऑर्गेनिक फार्मर्स हैं, जो दुनिया में सबसे ज्यादा ऑर्गेनिक फार्मर्स हैं। एंड कौन सी स्टेट इंडिया में, नॉट ओनली इन इंडिया, पूरी दुनिया में वो पहली स्टेट है जो फुल्ली ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए जानी जाती है। तो इजीली आप इसको कर सकते हो काफी समय से, क्योंकि पहली स्टेट इंडिया में वो बनी थी तो काफी ज्यादा न्यूज में आया था। So answer is option C, Sikkim. Okay, next question है जी, Economic Survey में हाईलाइट किया गया कि कितना परसेंट लाइव स्टॉक सेक्टर ने ग्रो किया है 2014-15 से 2020-21 के बीच में, कितना परसेंट ग्रो किया है लाइव स्टॉक सेक्टर ने। तो आंसर यहां पर है आपका ऑप्शन डी, 7.9%। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडस्ट्री सेक्टर की क्या ग्रोथ रही 2022-23 के अंदर, जो Economic Survey ने हाईलाइट की है। And the right answer is option A, 4.1 sector से आपका इंडस्ट्री सेक्टर जो है वो ग्रो किया है। Next question, rank of India in production of pharma products by volume. ठीक है, वॉल्यूम हो गया क्वांटिटी, तो क्वांटिटी की टर्म्स में इंडिया का क्या रैंक है प्रोडक्शन में? So it is option D, third, तीसरे नंबर पर आते हैं हम वॉल्यूम के अंदर। ओके, थर्ड हमारा आता है। एंड वैल्यू की टर्म्स में अगर हम बात करें दैट इज प्राइस, तो उसमें हमारा रैंक है फोर्टीन्थ। ओके, तो ये भी एक क्वेश्चन हो गया, जैसे अभी मैंने वॉल्यूम से पूछा है तो वो आपसे वैल्यू से भी पूछ सकता है। ऑलराइट, हम जेनरिक मेडिसिन के टर्म में सेकंड नंबर पर आते हैं as second largest provider of generic medicine, जिसमें ग्लोबली अगर आप देखो हमारी 20% हमारा शेयर है सप्लाई में in terms of volume. Okay, and leading vaccine manufacturer है, वैक्सीन के अंदर हमारा 60% शेयर है, यानी कि दुनिया में जितनी वैक्सीन ग्लोबली जाती है उसमें से 60% वैक्सीन हिंदुस्तान की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जी, Economic Survey में हाईलाइट किया कि इंडिया थर्ड लार्जेस्ट ऑटोमोबाइल मार्केट है सेल्स की टर्म में, यानी कि सबसे ज्यादा गाड़ियां बिकने में तीसरे नंबर पर हैं हम पूरी दुनिया में। तो किन दो देशों के बाद हमारा ये नंबर आया है थर्ड लार्जेस्ट में। So that is option D, both 1 and 2। Germany और जापान को हमने पीछे छोड़ दिया है, थर्ड लार्जेस्ट ऑटोमोबाइल मार्केट बन गए हैं सेल्स की टर्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएनसीटीएडी की एक वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट यहां पर हाईलाइट की गई, जिसके अंदर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो बेसिकली 2021 में देशों के अंदर आई, तो इंडिया का क्या रैंक था? इंडिया का सेवेंथ रैंक था, यानी कि seventh largest FDI recipient India था। Next question, India top destination for goods export पिछले साल में स्पेशली अप्रैल से नवंबर 2022 की अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा गुड्स हमने किस देश में एक्सपोर्ट किए हैं? आंसर है ऑप्शन बी यूएस। यूएस हमारा सबसे बड़ा एक्सपोर्टर रहा है और यूएस के बाद दूसरे नंबर पर यूएई, तीसरे नंबर पर नीदरलैंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, petroleum crude and product imports increase by dash to USD 163.9 billion. 2022-23 के अंदर हमारा जो पेट्रोलियम क्रूड ऑयल जो हम ईरान इराक जैसे देशों से लाते हैं या क्रूड प्रोडक्ट्स जो हम लेकर के आते हैं, इसका इंपोर्ट हमारा बढ़ गया, ठीक है, 163.9 बिलियन यूएस डॉलर की खरीदी हमने की, तो कितने परसेंटेज से ये बढ़ा है पिछले साल के मुकाबले? ये बढ़ा है 45.6% से, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस बाईस की अगर मैं बात करूं उसके मुकाबले 22-23 में हमने 40.1% की वैल्यू की ज्यादा खरीदी की है आपके पेट्रोलियम क्रूड प्रोडक्ट्स की। लास्ट क्वेश्चन है जी, external debt as a ratio of GDP fell to dash. Basically external debt होता है जो हिंदुस्तान ने बाहर से पैसा लिया हुआ है, ठीक है, बाहर देशों से या इंस्टीट्यूशन से पैसा लिया हुआ है, तो वो कम हुआ है as a ratio to GDP, ठीक है। तो कितना, दो बीस पॉइंट तीन परसेंट था 2021 के अंदर, तो और 2022 के एंड तक आते आते कितना परसेंटेज रह गया था? ऑप्शन है ऑप्शन डी 19.2%। तो external debt to GDP ratio जो है वो नीचे आया है। Okay, so India's external debt at US 610.5 billion, अभी हमारा करंटली 610.5 बिलियन डॉलर का हमारे ऊपर एक्सटर्नल डेट है। ओके, चलिए, with this guys, uh, we are done with the 36 questions from economic survey and I hope कि ये एक क्विक सेशन रहा होगा। आइडिया यही था कि इन फैक्ट्स को एज क्विक एज पॉसिबल आपके लिए मैं कवर कर दूं। एंड ये लेक्चर को आप सुनो जब भी आप थक गए हो, ठीक है, दोबारा सुनो, दो बार सुनो, तीन बार सुनो, तभी तेज तेज कराया, ठीक है। लेक्चर को दो बार सुनो, तीन बार सुनो, चार बार सुनो। मेट्रो में जा रहे हो, बस में जा रहे हो, ठीक है, कहीं फ्री बैठे हो जहां पर पढ़ाई नहीं हो पा रही, वहां पर ईयरफोन ठूसो अपने कान में और ये वीडियो को सुनना शुरू कर दो। इससे क्या होगा, फैक्ट्स याद होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है जी। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिएगा। Take care and bye.